पाकिस्तान का का इतिहास ये कि जिस भी प्रधानमंत्री को पाकिस्तान के लोगों ने या पाकिस्तान के एस्टैब्लिशमेंट ने चुना, उस प्रधानमंत्री ने कभी भी पांच साल पूरे नहीं किए। ऐसा आज लग रहा था कि यह प्रथा पाकिस्तान में जो है चलती आई है, चलती रहेगी। इससे पहले नवाज शरीफ के दौर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के नेता नवाज शरीफ के दौर में यह लग रहा था शायद वो पांच साल पूरे करेंगे, लेकिन अचंबा नहीं हुआ, पांच साल पूरे नहीं हुए। Imran Khan का लग रहा था शायद वो पांच साल पूरे करेंगे, लेकिन Imran Khan पांच साल पूरे नहीं कर पाएंगे या नहीं कर सकेंगे, ये सारी अटकलें पिछले कुछ दिनों से लगना शुरू हो गई थी। खबरें सारी आप तक पहुंच गई और आपको यह भी पता चल गया कि Imran Khan के खिलाफ हिज्ब इख्तिलाफ जो पाकिस्तान का है, उन्होंने नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो लाया था। उस नो कॉन्फिडेंस मोशन को स्पीकर ने एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट करने के बाद आज नो कॉन्फिडेंस मोशन पर वोटिंग होनी थी, लेकिन आज जो हुआ उसने साफ तौर पर दिखा दिया कि लोकतंत्र केवल और केवल पाकिस्तान में मजाक है, मजाक के सिवा कुछ भी नहीं। हुआ ये कि नेशनल असेंबली के डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी ने इस नो ट्रस्ट मोशन को डिसमिस किया प्रधानमंत्री Imran Khan के खिलाफ और इसे कहा कि ये पाकिस्तान के संविधान के अनुच्छेद पांच के विपरीत है, विरुद्ध है। जिस समय उन्होंने सेशन अपोजिशन जो अपोजिशन विपक्ष ने जब सेशन शुरू हुआ नो कॉन्फिडेंस मोशन उन्होंने स्पीकर असद कैसर के खिलाफ भी दिया। जब no confidence motion Asad Qaiser के खिलाफ दिया तो उसकी उनकी जगह पर डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी आ गए, वो चेयर कर रहे थे। अगर अनुच्छेद पांच पाकिस्तान के संविधान का पढ़ा जाए तो अनुच्छेद पांच ये कहता है loyalty to the state is the basic duty of every citizen. हर शहरी की बेसिक ड्यूटी अपने देश के प्रति लॉयल होना है। Obedience of the constitution is law is obligation of every citizen wherever he may be and of every other person for the time being within Pakistan. और उसके बाद जब फ्लोर शुरू हुआ, ये बेसिकली अनुच्छेद छह पांच है, इस अनुच्छेद पांच का इस्तेमाल डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी ने इसी का इस्तेमाल किया और इसी अनुच्छेद पांच के तहत उसने कहा कि जो आपने नो कॉन्फिडेंस मोशन प्रधानमंत्री Imran Khan के खिलाफ लाया है, ये नो कॉन्फिडेंस मोशन कबूल नहीं किया जा सकता, इस पर वोटिंग नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि ये विदेशी ताकतों के द्वारा फंडेड है, ये विदेशी ताकतों ने आपको, विदेशी ताकतों ने अपोजिशन को प्रेरित किया है, जिसके चलते ये मोशन लाया गया है। सेशन जो ही शुरू हुआ, वहां के पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी ने कहा कि लॉयल्टी यानी हर व्यक्ति को संविधान के प्रति, देश के प्रति अनुच्छेद पांच एक पाकिस्तान के संविधान के तहत अपने देश के प्रति जो है लॉयल रहना है। उन्होंने कहा कि इससे पहले प्रधानमंत्री कह चुके हैं कि एक विदेशी कॉन्स्पिरेसी है, जिससे इस सरकार को बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है, जिससे इस सरकार की छुट्टी करने की कोशिश की जा रही है। फवाद चौधरी ने कहा, सात मार्च को हमारे जो ऑफिशियल एम्बेसडर हैं, उन्हें दूसरे देशों के रिप्रेजेंटेटिव्स ने बुलाया और बुलाकर उन्हें यह बताया, उस मीटिंग में यह बताया कि प्रधानमंत्री Imran Khan के खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस मोशन पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में आने जा रहा है। और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि जिस दिन उन्होंने ये, यानी साफ तौर पर यह कि पाकिस्तान के एम्बेसडर को बुलाकर यह कहा जाता है कि आपकी नेशनल असेंबली में Imran Khan के खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस मोशन आने वाला है, ये फवाद चौधरी कहते हैं। और उसके बाद ये कहते हैं कि जिस दिन उन्होंने ये बात कही, उसके अगले दिन नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो विपक्ष ले आया। यानी साफ तौर पर कहने की कोशिश ये है कि विदेशों से कुछ ताकतें जो विपक्ष है पाकिस्तान का, उस पाकिस्तान के विपक्ष के साथ खड़े हैं और वो विदेशी ताकतें नहीं चाहती हैं कि प्रधानमंत्री, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan रहें, इसलिए वो Imran Khan की सरकार को गिराने की साजिश कर रहे हैं, ये बात उन्होंने कहा। और ये भी कहा गया कि उन्हें यह भी कहा गया कि जो रिश्ते पाकिस्तान के साथ, रिश्ते कैसे रहेंगे, क्या वो अच्छे होंगे, क्या वो बिगड़ जाएंगे, वो इस बात पर निर्भर करेगा कि क्या नो कॉन्फिडेंस मोशन जो Imran Khan के खिलाफ लाया जा रहा है वो कामयाब होता है कि नहीं कामयाब होता है। यदि ये नो कॉन्फिडेंस मोशन नाकाम हुआ तो Imran Khan के साथ रिश्ते ठीक नहीं होंगे, पाकिस्तान के साथ रिश्ते और बिगड़ेंगे। लेकिन अगर ये नो कॉन्फिडेंस मोशन कामयाब होता है तो पाकिस्तान के साथ विदेश के जितने भी देश हैं उन देशों के रिश्ते ठीक हो जाएंगे, ये बात वहां पर कही गई। इस पर फवाद चौधरी ने आगे यह भी कहा, यह एक ऑपरेशन है, पाकिस्तान के अंदर विदेशी ताकतें पाकिस्तान की सरकार को बदलने की कोशिश कर रही हैं। अब चूंकि ये कॉन्स्पायरेसी है, ये बात उन्होंने कही। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि उसके बाद मंत्री फवाद चौधरी ने यह कहा कि ये बताइए इस मोशन को आप अलाउ कैसे करें करेंगे। और उसके बाद उन्होंने डिप्टी स्पीकर उनसे ये निवेदन किया कि आपसे मैं निवेदन करता हूं कि अब आप ये तय करें कि क्या ये no trust motion, no trust move, no confidence motion संवैधानिक है या संवैधानिक है। अगर यह संवैधानिक है तो इसको रद्द कर दीजिए, अगर यह संवैधानिक है तो इस मोशन को आगे चलने दीजिए। उसके बाद कासिम, जैसे मैंने आपको कहा कि कासिम खान सूरी जो पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के डिप्टी स्पीकर हैं, उन्होंने कहा कि 8 मार्च को ये मोशन जो है ये प्रस्तुत किया गया था और ये मोशन कानून और संविधान के अनुसार होना चाहिए। किसी भी विदेशी ताकत को एक चुनी हुई सरकार पाकिस्तान में गिराने की इजाजत नहीं दी जा सकती, षड्यंत्र रचने की इजाजत नहीं दी, दी जा सकती है। और उन्होंने ये कहा कि जो बात मंत्री ने कही है वो बिल्कुल बात सही है, ऐसी इस चीज की इजाजत बिल्कुल नहीं दी जा सकती।
उसके बाद उन्होंने मोशन को डिसमिस किया और ये कहा कि ये संविधान के खिलाफ है, ये कानून के खिलाफ है और जो हमारे यहाँ कानून बने हुए उन कानूनों के खिलाफ है। और उसके बाद फौरन उन्होंने सेशन को प्रोरोग किया। प्रोरोग का मतलब हो गया कि पाकिस्तान की नेशनल असेंबली का सेशन अब तब तक नहीं होता, हो सकता जब तक दोबारा से विपक्ष मांग नहीं करता कि आप सेशन बुलवाइए और मांग पाकिस्तान के संविधान के अनुसार होगी और उसके बाद दोबारा जब सेशन बुलाया जाएगा फिर जाकर जो है वहां पर सेशन होगा। लेकिन लग ये रहा है, वो जो वहां के विश्लेषक विशेषज्ञ बता रहे हैं कि अब इस ये जो डिसमिस किया है डिप्टी स्पीकर ने नो कॉन्फिडेंस मोशन, इसको चुनौती दी जा सकती है पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में। और उसके बाद आ, पा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जो पीपी के पीपी के चेयरमैन हैं, बेनजीर भुट्टो के सुपुत्र, उन्होंने कहा कि सरकार ने संविधान को वायलेट किया है, उन्होंने वोटिंग नहीं होने दी है नो कॉन्फिडेंस मोशन पर और पूरा विपक्ष एक साथ पार्लियामेंट में ही बैठा रहेगा। हमारे वकील सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और हम तमाम जितने भी संवैधानिक इंस्टीट्यूशन हैं उन तमाम इंस्टीट्यूशन से ये कहते हैं कि पाकिस्तान के संविधान को बचाने का, उसे अपहोल्ड करने का, उसे डिफेंड करने का और उसे इंप्लीमेंट करने का काम जो है वो अब आपको करना है। ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा। उसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुस्तफ़ा खान, मुस्तफ़ा नवाज खोखर, उन्होंने सरकार के इस मूव को लेकर कहा कि ये संविधान की धज्जियां उड़ाई गई हैं और ये भी कहा कि इस पर सुप्रीम कोर्ट को खामोश नहीं बैठना चाहिए, चीफ जस्टिस को इमीडिएटली एक बेंच कॉन्स्टिट्यूट करना चाहिए और देश को एक संवैधानिक क्राइसिस से बचाना चाहिए। उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अहसन इकबाल ने कहा कि प्रधानमंत्री Imran Khan ने पूरे देश को यह बता दिया है कि उनके अंदर थोड़ी सी भी ना तो मर्यादा है, ना शर्म बची है और ना ही उन उन्हें उनका उन, उनका उनके वो स्वाभिमानी हैं। ये बात भी उन्होंने कहा। और उसके बाद ये भी कहा कि उनको पता था कि उनके पास मेजॉरिटी नहीं है नेशनल असेंबली में, उन्होंने संविधान के ऊपर बुलडोजर चलाने का काम किया है और हम उसे हरा कर रहेंगे और ये इतिहास की सबसे बड़ी बेइज्जती होगी किसी एक नेता की। उसके बाद अपोजिशन के लॉ में जो जितना भी विपक्ष था उन्होंने कहा उनके पास एक सौ चौहत्तर के करीब करीब मेंबर नेशनल असेंबली हैं। अब इस समय स्थिति ये है एक सौ बहत्तर के करीब करीब नंबर चाहिए इस नो कॉन्फिडेंस मोशन को पास होने के लिए। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि इस समय स्थिति ये है कि जो पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के स्पीकर हैं असद कैसर, उनके खिलाफ भी नो कॉन्फिडेंस मोशन दे दिया गया है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अब इस समय यूं समझ लीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक क्राइसिस पाकिस्तान में है। और ये भी बताएं आपको कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी कार्यकर्ता थे उनको गिरफ्तार किया गया।
और उसके अलावा ये सारा मोशन जो है, ये नो कॉन्फिडेंस मोशन इस तरीके से वहाँ हार डिफीट हो गया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan ने देश को संबोधन किया और राष्ट्रपति आरिफ अलवी को कहा तमाम असेंबलीज को डिसॉल्व कर दीजिए। और उन्होंने ये भी कहा, जब नेशनल असेंबली के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ, जब कासिम सूरी ने इस नो कॉन्फिडेंस मोशन को डिसमिस किया और कहा कि ये संविधान के अनुच्छेद पांच के बिल्कुल खिलाफ है, तो प्रधानमंत्री Imran Khan ने एक तो देश को मुबारकबाद दी कि नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो डिसमिस हुआ है, और उसके बाद ये भी उन्होंने कहा कि उन्हें लोगों से ये संदेश मिल रहा है कि बहुत बड़ी चोरी की जा रही थी देश के साथ, और दोबारा से उन्होंने वो जो उनका एक फेवरेट उनका एक नारा है, घबराना नहीं है, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि मैंने राष्ट्रपति को लिखा है कि आप तमाम असेंबलीज को डिसॉल्व करें, और ये भी कहा गया है कि सबसे बेहतर ये रहेगा जो लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं वो जनता के पास दोबारा जाएं, दोबारा से चुनाव हो, ताकि ये पता चल सके कि पाकिस्तान के लोग किसके साथ खड़े हैं। अब जाहिर सी बात है, पाकिस्तान के अंदर कौन संवैधानिक क्राइसिस एक, एक बार और आया है। ये संवैधानिक क्राइसिस पाकिस्तान के लिए कोई नई बात नहीं। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब ये देश दो भागों में बंट गया और एक भाग का नाम पाकिस्तान हो गया, तब से लेकर आज तक 75 साल गुजर गए। एक तरफ एक लोकतंत्र खड़ा है, जिस लोकतंत्र में पांच साल के बाद चुनाव के बाद प्रधानमंत्री चुना जाता है और प्रधानमंत्री लोकसभा के मेंबर पार्लियामेंट चुनते हैं, जिस पार्टी के पास, जिस दल के पास बहुमत होता है, बहुमत वाली पार्टी बैठती है और अपना नेता चुनती है और उस नेता को चुनने के बाद उस वो देश का प्रधानमंत्री हो जाता है। वहीं पर पाकिस्तान में इतने ही कार्यकाल में एक भी प्रधानमंत्री पांच साल का अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर सका। ये दिशा और दशा बताता है पाकिस्तान के लोकतंत्र की। ये बताता है कि पाकिस्तान का लोकतंत्र कितना फ्रेजाइल, पाकिस्तान का लोकतंत्र कितना खोखला और पाकिस्तान का लोकतंत्र असल में है क्या। यदि ये लोकतंत्र होता और कुछ सीखा होता अपने पड़ोसी देश से, तो इतना मजबूत लोकतंत्र अगर आपके पड़ोस में है और उस लोकतांत्रिक देश के साथ बजाय अपने रिश्ते ठीक करने के आप आतंकवाद, अलगाववाद की आग लगाने की कोशिश करते हैं, आतंकी हमले करवाते हैं, आतंकवादी भेजते हैं, आतंकी फैक्ट्री पाकिस्तान के अंदर आपने बनाई हुई है। अगर ये सब चीजें पाकिस्तान में नहीं होती और लोकतंत्र का कोई पाठ हमारे देश से, भारत से उन्होंने पढ़ा होता, तो आज ये हालत पाकिस्तान की नहीं होती। हालत ये है, मजाक बन चुका है देश का, इतना बड़ा मजाक है एक देश का कि प्रधानमंत्री कहता है कि विदेशी ताकतों ने हमारे जो पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के उनके जो एमएनएज है उनको खरीदा है और एमएनएज को खरीद कर उन्होंने उनकी सरकार को गिराने की कोशिश की है। यह अपने आप में सब कुछ बता देता है कि पाकिस्तान के हालात कैसे हैं। फिलहाल के लिए खबर यही कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan आज के नो कॉन्फिडेंस मोशन में बच गए हैं, लेकिन उन्होंने इसके बाद राष्ट्रपति आरिफ अलवी से कहा है कि तमाम जितनी असेंबलीज हैं उनको आप डिसॉल्व करिए और साथ में ये कि जो विपक्ष है वो पार्लियामेंट के अंदर बैठ गया है पाकिस्तान के, और उन्होंने कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट में वकला वकीलों को भेज रहे हैं और वकील सुप्रीम कोर्ट के सामने जाकर गुहार लगाएंगे, वकील सुप्रीम कोर्ट के सामने जाकर गुहार लगाएंगे और सुप्रीम कोर्ट को ये बताएंगे कि किस तरीके से संविधान का कत्ल किया गया है। देखना यह है कि पाकिस्तान में क्या होता है, लेकिन इंटरेस्टिंग यही कि पाकिस्तान में प्रथा कायम रही, कोई भी प्रधानमंत्री पांच साल पूरे नहीं कर सका। साढ़े तीन साल के अंदर अंदर ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री Imran Khan की भी छुट्टी होने जा रही है।